नया यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है और प्रोफेशनल लाइट्स बाय करनी है, पर बजट नहीं है। एज ऑलवेज नए यूट्यूबर की कहानी। पर आज के इस वीडियो में गाइस मैं आपको कुछ ऐसा लाइटिंग सेटअप बताने वाला हूँ जो आप घर पे ही बिल्ड कर सकते हो, जिसे आप diy lighting सेटअप भी बोल सकते हो, वो भी बहुत कम बजट में। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस लाइट को बनाने के लिए हमें कुछ चीज़ें खरीदनी होगी। सबसे पहले होगी Medium Size Bowl, जो आपको किसी भी हार्डवेयर शॉप पे मिल जाएगी। Then उसके बाद कुछ स्क्रूज एंड Clips आपको इलेक्ट्रॉनिक के शॉप पे मिल जाएंगे। यहाँ पर मैंने Silver foil paper भी खरीदा है एंड इसके साथ साथ मैंने Diffuser paper भी खरीदा था, जो मैंने Motor winding के शॉप पे यहाँ से खरीदा है। वहाँ पर आपको ये paper मिल जाएगा और कहीं भी ये paper आपको नहीं मिलेगा। Then उसके बाद PVC pipe खरीदनी होगी, चार Corners एंड चार टीज भी आपको खरीदने होंगे एंड कुछ फेविकॉल फेविस्टिक वगैरह भी आपको खरीदना होगा। सभी की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और एट the end यहाँ पर मैंने 15 वाट का एलईडी बल्ब यूज़ किया है। अगर आप चाहो तो बड़ा भी यूज़ कर सकते हो, छोटा भी यूज़ कर सकते हो, पर मेरे हिसाब से 15 वाट का एलईडी बल्ब एकदम मस्त है इन लाइट के लिए। तो यही कुछ चीज़ें आपको खरीदनी होगी। स्टेप वन, सबसे पहले हमें बाउल के पीछे एक होल करना है हमारे बल्ब के शेप में, जिसमें बल्ब एकदम टाइटली फिट हो जाए। तो कुछ इस प्रकार हमें होल कर लेना है और बल्ब को इसमें फिट कर देना है। इससे क्या होगा, अगर बल्ब फ्यूज़ भी होगा ना तो हम उसे ईजिली रिप्लेस कर पाएंगे पीछे से ही और हमें पूरा बाउल वगैरह खोलना नहीं पड़ेगा। तो इस तरीके से हमें बल्ब को फिट कर लेना है। Step number two, step number two में हमें हमारे बाउल के अंदर Silver foil paper को फेविकॉल से चिपका देना है। कुछ इस प्रकार आपको सिंपली सभी जगह पर फेविकॉल को स्प्रेड करना है और फॉइल paper को उसके ऊपर रख के शेप देकर आपको सिंपली चिपका देना है। Then उसके बाद जो भी एक्स्ट्रा Silver foil paper बचा है उसे सीजर से या फिर कटर से काट लेना है। Then उसके बाद आपके बाउल के अंदर पूरी तरह एकदम अच्छी तरीके से Silver foil paper चिपक जाएगा। Then उसके बाद आपको बल्ब को फिट कर लेना है एंड बल्ब को फिट करने के बाद आपको जो भी एजेस है ना हमारे बाउल के ऊपर के एजेस, वहाँ पर आपको फेविक्विक लगा देना है सभी जगहों पर। एंड then आपका जो भी Diffuser paper है ना उसे ग्राउंड पे एकदम अच्छी तरीके से प्लेस कर देना है। एंड then उसके ऊपर आपको अपने बाउल को रख देना है फेविस्टिक लगाने के बाद, फेविक्विक लगाने के बाद, एंड थोड़ी देर वेट करना है। उससे क्या होगा, आपका Diffuser paper आपके बाउल के साथ में एकदम अच्छी तरीके से चिपक जाएगा। एंड then अब बारी आती है उस Diffuser paper को काटने की। तो आप अपने बाउल के शेप के साथ में सिंपली कटर से इस Diffuser paper को राउंडली काट सकते हो और आपका एकदम प्रोफेशनल स्टूडियो लाइट तैयार हो चुका है। अब बारी है इसका स्टैंड बनाने की। स्टेप थ्री, तो अब हम बनाएंगे स्टैंड। तो सबसे पहले हम PVC pipe लेंगे और उसके छः पीसेस करेंगे। दो हो गए तीन इंचेस के और चार हो गए चार इंचेस के। Then उसके बाद हम एक टी लेंगे और उसके दोनों साइड तीन तीन इंचेस के दो पीसेस लगाएंगे और उन दोनों के एंड पे अगेन दो टी लगाएंगे और उन टीज के अगेन पास हम चार पीसेस लगा देंगे कुछ इस प्रकार चार चार इंचेस के, और उसे अच्छे तरीके से प्लेस करेंगे। Then उसके बाद चारों तरफ हम चार कॉर्नर लगा देंगे। तो इस प्रकार हमारा कुछ स्टैंड तैयार होगा, स्टैंड का बेस तैयार हो जाएगा। Then उसके बाद हम लंबा पाइप लेंगे, जितना भी आपको स्टैंड का हाइट चाहिए ना उतना बड़ा आप पाइप काट लो और उसके अंदर प्लेस कर दो कुछ इस प्रकार। तो इस प्रकार हमारा स्टैंड तैयार हो जाएगा। स्टेप फोर, तो अब हमें PVC pipe के दो पीसेस लेने हैं अगेन चार इंचेस के, और then उन दोनों के बीच में हमें एक टी फिक्स कर लेना है कुछ इस प्रकार। एंड then हमारे बाउल के पीछे इसे इस प्रकार रख देना है।
एंड दो क्लिप की मदद से इसे माउंट कर लेना है स्क्रू की हेल्प से। यहाँ पर मैं कुछ इस प्रकार के स्क्रूज यूज़ कर रहा हूँ जो एकदम अच्छे तरीके से बैठ जाते हैं, स्क्रू ड्राइवर से ईजिली बैठ जाते हैं। तो यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से फिट कर लेना है हमारे बाउल के पीछे की तरफ। स्टेप नंबर फाइव, तो अब हमारा स्टैंड भी रेडी है और हमारी लाइट भी रेडी है। तो सिंपली हम हमारे स्टैंड के ऊपर हमारे लाइट को प्लेस कर देंगे कुछ इस प्रकार और ये असेंबल हो जाएगा। अगर आपको आपके स्टैंड को थोड़ा हेवी बनाना है तो आप पीवीसी सॉल्यूशन से उसे चिपका सकते हो और उसके अंदर थोड़ी मिट्टी वगैरह, रेत वगैरह भर सकते हो और उसे हेवी बना सकते हो। उससे आपके स्टैंड एकदम मजबूत एंड हेवी हो जाएंगे। और यहाँ पर हमारी लाइट लगभग रेडी हो चुकी है। Step number six, power on and review. तो यहाँ पर सिंपली आपको इस लाइट को होल्डर के साथ में कनेक्ट कर लेना है आपके बल्ब को एंड then इसे पावर देना है। तो अब बात करते हैं इस लाइट के आउटपुट की। तो यहाँ पर आप जो भी वीडियो देख रहे हो ना वो इसी लाइट के साथ में शूट हो रहा है। हालांकि मेरे पास दो लाइट्स है दोनों तरफ और दोनों का आउटपुट एकदम बढ़िया है। आप सिंगल लाइट पे भी वीडियो शूट कर सकते हो और इनका आउटपुट एकदम मस्त है, आप देख सकते हो गाइस। अगर आपको थोड़ा ब्राइट लाइट चाहिए ना तो बड़ा एलईडी बल्ब भी यहाँ पर डाल सकते हो। देन यहाँ पर आप देख सकते हो लाइट की क्वालिटी एकदम बेस्ट है, स्टैंड की क्वालिटी रिजिड है और देन इसका Diffuser paper है जो प्लास्टिक का है वो फटेगा भी नहीं और आपको एकदम अच्छा आउटपुट देगा, अच्छी तरीके से लाइट डिफ्यूज़ करके आपको दे देगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे स्टूडियो लाइट तैयार है, एकदम यूनिक से स्टूडियो लाइट हमारे तैयार है। अब बात करेंगे प्राइसिंग की। तो बाउल की प्राइस मुझे सेवेंटी रुपीज़ पड़ी local shop पे। आपके यहाँ पर ये सस्ता भी हो सकता है और थोड़ा महंगा भी हो सकता है। देन उसके बाद बात करेंगे PvC pipe की। तो PvC pipe 15 फीट का मुझे पड़ा फोर्टी रुपीज़ में और यहाँ पर मैंने चार Corners एंड चार टीज भी purchase किए थे जो मुझे मिले फिफ्टी सिक्स रुपीज़ के अंदर अंदर। देन अगर बात करें silver foil paper की तो ये मुझे सिक्सटी रुपीज़ का पड़ा पूरा रोल। यहाँ पर मैंने सिर्फ उसका ट्वेंटी या फिर थर्टी परसेंट ही यूज़ किया जो मुझे लगभग ट्वेंटी रुपीज़ के अंदर अंदर तक पड़ा। तो यहाँ पर आप बोल सकते हो silver foil paper आपको ट्वेंटी रुपीज़ का ही लेना पड़ेगा। देन बात करें Diffuser paper की तो वो मैंने एक मीटर का लिया था फिफ्टी रुपीज़ में और यहाँ पर मैंने उससे दो लाइट बनाए। तो यहाँ पर आप twenty five rupees diffuser paper के भी लगा सकते हो। देन अगर बात करें इसके Clips की या स्क्रूज की तो वो मुझे दोनों फिफ्टीन रुपीज़ पे पड़े। देन सबसे लास्ट आता है एलईडी बल्ब जो मुझे टू हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज़ में मिला फिफ्टीन वॉट का। आप चाहो तो बड़ा भी लगा सकते हो या फिर छोटा भी लगा सकते हो। एंड देन उसके बाद मैंने कुछ कटर्स, फेविकॉल एंड फेविक्विक वगैरह purchase किए थे जो मुझे लगभग थर्टी रुपीज़ के अंदर अंदर तक मिल गए। तो यहाँ पर इस लाइट की ओवरऑल प्राइसिंग हो जाती है three hundred fifty rupees to four hundred rupees, five hundred rupees के अंदर। और यहाँ पर अगर आप दो लाइट्स एक साथ बनाओगे ना गाइस तो वो दोनों लाइट आपको और भी ज़्यादा सस्ती पड़ेगी। सबसे महंगा आपको सिर्फ एलईडी बल्ब ही लगेगा जो कि आपको थोड़ा टू हंड्रेड ट्वेंटी या फिर टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास मिल जाएगा। So that was it for the video guys, hope you like it. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, यूनिक लगा तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर करो अपने यूट्यूबर फ्रेंड के साथ में ताकि वो भी अपने DIY light, professional light build कर सके। और मैं मिलता हूँ आप सभी को एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए take care, bye and peace.